हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का और आज मैं आपके साथ you are not my mistress का नेक्स्ट पार्ट शेयर करने जा रही हूँ। फ्रेंड, मैंने काफ़ी समय से आपके कमेंट का रिप्लाई नहीं किया है, तो फ्रेंड प्लीज़ मुझसे नाराज़ मत होना। मैं एक साथ सबके कमेंट का रिप्लाई दूँगी, लेकिन अभी मेरी तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए मैं ज़्यादा समय तक फ़ोन नहीं चला पा रही हूँ। तो फ्रेंड, यह सोचकर कमेंट करना बंद मत कर देना कि मैं किसी के भी कमेंट का रिप्लाई नहीं कर रही हूँ। फ्रेंड, मैं सबके कमेंट पढ़ रही हूँ, लेकिन अभी मैं रिप्लाई नहीं कर पा रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड, अब मैं अपनी स्टोरी की तरफ बढ़ती हूँ। तो पिछले पार्ट में हमने देखा था विंग जैसे वांजी के सेक्रीफाइस के बारे में पता चल गया था और जिसके बाद विंग खुद को बहुत ही बड़े गिल्ट में महसूस कर रहा था और रोते रोते बेहोश हो गया था। तो चलिए फ्रेंड, अब स्टोरी में इससे आगे बढ़ते हैं। लेकिन फ्रेंड, स्टोरी में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें। वांजी तेज़ी से आगे बढ़ा और वांजी ने कहा, ग्रैंडमा उसे क्या हुआ है? और कहते हुए वांजी ने विंग को अपनी बाहों में लिया और विंग के फेस को हिलाने लगा और उसे जगाने की कोशिश करने लगा। वांजी जिसने विंग को पूरी तरह से अपनी बाहों में लिए हुए था और विंग से कह रहा था, विंग अपनी आंखें खोलो, तुम्हें अचानक क्या हो गया है? और वांजी ग्रैंडमा की तरफ देखे बिना ही कह रहा था, ग्रैंडमा उसे क्या हो गया है, वह अपनी आंखें क्यों नहीं खोल रहा है? ग्रैंडमा ने कहा, वांजी मैंने उसे तुम्हारे सेक्रीफाइस के बारे में बता दिया है। वांजी ने ग्रैंडमा की तरफ देखा और कहा, ग्रैंडमा आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था, मैंने आपसे कहा था कि अभी उसे कुछ भी मत बताना। ग्रैंडमा ने कहा, हाँ वांजी तुमने मुझसे कहा था, लेकिन मुझे उसे बताना पड़ा क्योंकि वह इस समय बहुत ज़्यादा पेन में था। उसे लग रहा था कि तुम उससे प्यार नहीं करते हो, तुम उसे और उसके राज्य को छोड़कर जाना चाहते हो, तुम उसके साथ खुश नहीं हो। वांजी जो ग्रैंडमा की तरफ देख रहा था, वांजी ने कहा, लेकिन ग्रैंडमा आपको उसे यह सब नहीं बताना चाहिए था। ग्रैंडमा ने कहा, वांजी मैंने नहीं सोचा था कि यह सब जानने के बाद वह इस तरह का रिएक्ट करेगा, हमें इस समय उसे फिजिशियन के पास ले जाना होगा। वांजी ने विंग को गोद में उठाया और कहा, हाँ ग्रैंडमा आप यहाँ पर फिजिशियन को बुलाइए, जब तक मैं उसे उसके रूम में लेकर जाता हूँ। वांजी विंग को लेकर रूम में पहुंचा और वांजी ने विंग को बेड पर लिटाया। वांजी जो विंग के पास बैठ चुका था, थोड़ी ही देर में डोर पर नोक हुई और फिजिशियन वहां पर आई, जिनके साथ ग्रैंडमा और कुछ अदर लोग भी थे। वांजी ने फिजिशियन की तरफ देखा और कहा, जल्दी से उसे चेक कीजिए, वह अपनी आंखें नहीं खोल रहा है। लेकिन फिजिशियन जैसे ही विंग की तरफ बढ़ी, अचानक उसे एक तेज झटका लगा और वह पीछे की तरफ हट गई। वांजी जो उस फिजिशियन की तरफ़ देखने लगा था, आखिर उसे क्या हुआ है? वह आगे क्यों नहीं बढ़ पा रही है? फिजिशियन जो उस तेज झटके से गिर चुकी थी, फिजिशियन खड़ी हुई और फिजिशियन ने कहा, मैं उसके पास नहीं जा पा रही हूँ। वांजी ने कहा, ऐसा कैसे हो सकता है? आप एक बार फिर से आगे बढ़िए। फिजिशियन जो डरती हुई एक बार फिर से आगे बढ़ने लगी, लेकिन वह अब भी विंग के बेड के पास तक नहीं पहुँच पा रही थी और उसे एक बार फिर से तेज झटका लगा, लेकिन इस बार ग्रैंड माँ ने उसे पकड़ लिया, उसे गिरने नहीं दिया। वांजी जो अपनी जगह से खड़ा हो चुका था और विंग की तरफ़ देख रहा था, विंग, तुम क्या करने की कोशिश कर रहे हो? वांजी ने ग्रैंड माँ की तरफ़ देखा। ग्रैंड माँ ने में अपना सर हिलाया और आगे की तरफ़ बढ़ने लगी, लेकिन ग्रैंड माँ के साथ भी सेम वही चीज़ें हुई जो उस फिजिशियन के साथ हुई। ग्रैंड माँ भी विंग के बेड तक नहीं आ पा रही थी। सभी जो एक दूसरे की तरफ़ बहुत हैरानी से देख रहे थे, वहाँ पर जो अदर लोग आए थे, वह भी अब विंग के बेड तक पहुँचने की कोशिश करने लगे थे, लेकिन कोई भी विंग के बेड तक नहीं पहुँच पा रहा था। वांजी जो विंग की तरफ़ देख रहा था, विंग, तुम क्या करने की कोशिश कर रहे हो? प्लीज़ इस मैजिक को हटाओ और फिजिशियन को तुम्हारे पास आने दो। लेकिन विंग के बेड के पास जो एक सुरक्षित घेरा बनता जा रहा था और अब वांजी भी विंग के पास तक नहीं पहुँच पा रहा था, क्योंकि वह घेरा इतना बड़ा हो चुका था जिसने वांजी को भी विंग से दूर कर दिया था। वांजी ने कहा, ग्रैंडमा, यह सब क्या हो रहा है? आखिर हम उसके पास तक क्यों नहीं पहुँच पा रहे हैं? ग्रैंडमा ने कहा, मुझे नहीं पता वांजी, वह क्या करने की कोशिश कर रहा है। यह सुरक्षित घेरा उसका ही बनाया हुआ है, यह ब्लैक मैजिक से बना हुआ है। वह सभी जो केवल विंग को देख सकते थे, लेकिन विंग के पास नहीं जा सकते थे। धीरे धीरे विंग होश में आने लगा था, लेकिन विंग ने अभी अपनी आँखें नहीं खोली थी, लेकिन विंग को देखकर लग रहा था कि वह इस समय बहुत ज़्यादा पेन में है, क्योंकि वह अपनी मुट्ठी में बेड शीट को कस रहा था। वांजी जो अचानक अपने अंदर एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग फीलिंग महसूस करने लगा था, जैसे उसकी कल्टीवेशन पावर वापस आ रही है। वांजी तेज़ी से आगे बढ़ा और उसने मेज पर रखी हुई एक बुक को उठाया और उसके पेज को खोलने लगा। वांजी जो देख सकता था कि वह उस पेज पर लिखी हर एक बात को पढ़ सकता था। इसका मतलब उसका सेक्रीफाइस ख़त्म होने लगा है, उसकी पावर वापस आ गई है, वह हर एक चीज़ को पढ़ सकता है। वांजी ने ग्रैंड माँ की तरफ़ देखा और कहा, ग्रैंड माँ, मैं यह सब चीज़ें पढ़ सकता हूँ, मेरी कल्टीवेशन पावर वापस आ रही है। इसका मतलब विंग विंग ने मेरे सेक्रीफाइस को ख़त्म कर दिया है, वह इस कर्ज को पूरी तरह से अपने ऊपर ले रहा है। और उधर गुसु के महल में लैन चिरेन और लैन सिचैन जो लाइब्रेरी में बैठे कुछ पेपर वर्क कर रहे थे, तभी चिरेन ने कहा, वांजी। सिचैन ने चिरेन की तरफ़ देखा और कहा, अंकल, वांजी, हमें ऐसा क्यों लग रहा है जैसे हम वांजी को भूल गए थे?
चिरेन ने कहा हाँ सिचैन, मुझे भी अभी अभी ऐसा लगा जैसे हम वांजी को भूल गए थे, हमने अभी वांजी को याद किया है। सिचैन ने कहा, अंकल, ऐसा कैसे हो सकता है? मुझे भी ऐसा ही लग रहा है जैसे हम एक बहुत गहरी नींद से जागे हैं। हम वांजी को पूरी तरह से भूल गए थे। हमें उसके पास जाना होगा अंकल, हम इस तरह उसे नहीं भूल सकते। उसे कैसा लग रहा होगा कि हम उसे पूरी तरह से भूल गए हैं। चिरेन ने कहा हाँ सिचैन, हमें उसके पास जाना होगा, चलो हम अभी वहाँ के लिए निकलते हैं। तभी वहाँ पर जिन गुआयु आया और जिन गुआयु ने कहा, मैं भी आपके साथ चलूँगा। सिचैन ने कहा, नहीं, हम तुम्हें अपने साथ नहीं ले जा सकते, अभी फिजिशियन ने तुम्हें कहीं पर जाने से मना किया है, हम बाद में तुम्हें अपने साथ ज़रूर लेकर चलेंगे, लेकिन हम तुम्हें अभी अपने साथ नहीं ले जा सकते, अभी तुम्हें यहीं पर आराम करना होगा, हम बाद में तुम्हें ज़रूर वहाँ पर लेकर चलेंगे। और कहते हुए सिचैन और चिरेन तेजी से वहाँ से वी राज्य के लिए निकल गए। और उधर विंग जो अभी भी उस सुरक्षित घेरे में था और सभी जो वहाँ खड़े हुए केवल विंग को देख रहे थे, लेकिन विंग के पास नहीं जा सकते थे। वांजी जिसकी आंखों में आंसू आ रहे थे और वांजी कह रहा था, विंग प्लीज इस सुरक्षित घेरे को ख़त्म करो, हमें तुम्हारे पास जाने दो। ग्रैंड माँ ने कहा, वांजी ऐसा लग रहा है जैसे वह इस कर्ज को ख़त्म करने के लिए इस बेबी को भी अपने साथ ही ले जाना चाहता है, ताकि इस कर्ज का तुम्हारे ऊपर कोई असर ना पड़े। वांजी ने रोते हुए ही कहा, नहीं ग्रैंडमा, वह ऐसा नहीं कर सकता, वह मुझे अकेला छोड़कर नहीं जा सकता। ग्रैंडमा ने कहा, अब कुछ नहीं हो सकता, वह तुम्हें अकेला छोड़कर जा रहा है, वह इस बेबी और इस कर्ज दोनों को अपने साथ ले जा रहा है। वांजी जो एक बार फिर से तेजी से आगे बढ़ने लगा और कहने लगा, नहीं विंग, तुम इस तरह मुझे छोड़कर नहीं जा सकते। लेकिन वांजी एक बार फिर से विंग के पास नहीं जा पाया, क्योंकि वांजी को उस सुरक्षित घेरे ने विंग के पास नहीं जाने दिया। वांजी जो अब केवल विंग की तरफ देख रहा था, वांजी ने एक बटरफ्लाई मैसेज बनाया और उसे सेंड कर दिया। वांजी जो कह रहा था, नहीं विंग, मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा, मैं तुम्हें इस तरह नहीं जाने दूंगा। काफ़ी समय बीत चुका था, लेकिन कोई भी विंग के पास नहीं जा पा रहा था। केवल हर कोई खड़ा हुआ विंग को देख सकता था, लेकिन उसके पास जाकर उसकी हेल्प नहीं कर सकता था। लैन चिरेन और लैन चिचैन भी वी राज्य पहुंच चुके थे। वहां पहुंचकर उन्हें सिचुएशन का और सारी बातों का पता चल चुका था। वह जो खुद से कह रहे थे, आठ मंथ आठ मंथ तक वह अपने वांजी से दूर रहे, वह अपने वांजी को कैसे भूल सकते हैं और उनका वांजी इतना बड़ा सेक्रीफाइस कैसे कर सकता है उनसे पूछे बिना, वह उनसे इस तरह दूर कैसे हो सकता है। लेकिन अब किसी भी बात का कोई मतलब नहीं था, क्योंकि विंग ने वांजी के सेक्रीफाइस को उसे वापस लौटा दिया था। चिरेन जो वांजी के पास पहुँच चुका था, चिरेन ने कहा, वांजी वांजी जो अपने पिता को देखकर खुद को नहीं संभाल पाया और रोते हुए चिरेन के गले लगते हुए कहा, प्लीज़ पिताजी, मुझे मेरा विंग वापस लौटा दो, कुछ तो ऐसा करो जो वह अपनी आँखें खोले, मैं उसे जाते हुए नहीं देख सकता। चिरेन ने कहा, वांजी, हम नहीं जानते थे कि वी राज्य को कोई कर्ज लगा हुआ है, लेकिन तुमने भी हमें बताना ज़रूरी नहीं समझा। तुमने ऐसे ही हमारी यादें मिटा दी। वांजी, तुम ऐसा कैसे कर सकते थे? तुम ऐसे हमें कैसे भुला सकते थे कि कोई लान वांजी नाम का हमारा बेटा भी है? वांजी ने कहा, पिताजी, मैं बस अपने विंग की जान बचाना चाहता था, लेकिन आज मैं हार चुका हूँ। मैं उसकी जान नहीं बचा पा रहा हूँ। मैं बस उसे जाते हुए देख पा रहा हूँ। मैं उसके लिए कुछ भी नहीं कर रहा हूँ। चिरेन और सिचैन जो वांजी को शांत करने लगे और अपनी कल्टीवेशन पावर से उस सुरक्षित घेरे को तोड़ने की कोशिश करने लगे, लेकिन वह भी उस सुरक्षित घेरे को नहीं तोड़ पा रहे थे क्योंकि वह सुरक्षित घेरा ब्लैक मैजिक से बना हुआ था। तभी वहाँ पर एक फिगर अपेयर हुआ जो वांजी की ग्रैंड माँ का था। चिरेन ने जब अपनी माँ को वहाँ पर देखा तो तेज़ी से उन्हें ग्रीट करते हुए कहा, माँ, आप यहाँ पर? लैनली ने चिरेन से कहा, हाँ चिरेन, मैं यहाँ पर, मुझे वांजी ने यहाँ पर बुलाया है। वांजी ने कहा, ग्रैंड माँ, मैंने आपको इसलिए यहाँ पर बुलाया है, यह देखिए विंग क्या करने की कोशिश कर रहा है। लैनली ने विंग की तरफ़ देखा और कहा, वांजी, वह कुछ भी गलत नहीं कर रहा है, वह अपने राज्य को कर्ज मुक्त करा रहा है और यह तुम भी जानते हो वांजी, उसकी जान ही इस राज्य को कर्ज मुक्त करा सकती है। चिरेन ने कहा, लेकिन माँ, वह इस समय प्रेग्नेंट है। लैनली ने कहा, मैं जानती हूँ चिरेन कि वह प्रेग्नेंट है और इस समय वह अपने बेबी को अपने साथ लेकर जा रहा है क्योंकि वह वांजी के सेक्रीफाइस को उसे वापस लौटा रहा है, क्योंकि उस बेबी ने ना ही केवल उन दोनों को, साथ ही इन दोनों राज्य को भी आपस में जोड़ दिया है और अगर वह इस बेबी को अपने साथ नहीं लेकर जाएगा तो वांजी का सेक्रीफाइस उसके साथ नहीं जा पाएगा। चिरेन ने कहा, माँ, आपको नहीं लगता कि यह दोनों मासूम जाने इस तरह की चीज़ें डिजर्व नहीं करती जो उनके साथ हो रहा है? लैनली ने कहा, हाँ चिरेन, मैं जानती हूँ वह दोनों मासूम इस तरह की चीज़ें डिजर्व नहीं करते। चिरेन, मैंने हमेशा तुम्हें यही सिखाया था कि कभी किसी के साथ गलत मत करो, क्योंकि जब हम किसी के साथ गलत करते हैं तो हमारे मासूम बच्चों को भी वह सब चीज़ें भुगतनी होती हैं। हमें कुछ भी गलत करने से पहले यह सब सोचना चाहिए कि कहीं इन सब चीज़ों का भुगतान हमारे मासूम बच्चों को ना करना पड़े। यह बच्चा जो आज इतने पेन में है, वह सब उसके एल्डर और उसके एंसेस्टर्स का किया हुआ है। चिरेन ने कहा, माँ, आप तो बहुत ज्ञानी हो, क्या आप उसके लिए कुछ भी नहीं कर सकती? लैनली ने कहा, चिरेन, मैं उसके लिए कुछ नहीं कर सकती, लेकिन कोई है जो उसके लिए कुछ कर सकता है और मैं उसे यहाँ पर बुला सकती हूँ। वांजी जो अपनी ग्रैंड माँ की बातें सुन रहा था, वांजी ने कहा, प्लीज़ ग्रैंड माँ, अगर आपकी नज़र में कोई है तो उसे यहाँ पर बुलाइए। लैनली ने कहा, हूँ, और कहते हुए लैनली ने अपनी आँखें बंद की और अपना हाथ आगे की तरफ़ बढ़ाया। देखते ही देखते लैनली के हाथ में एक तेज ब्लू रोशनी जलने लगी। वह ब्लू रोशनी जो साइड में एक फिगर बनाने लगी। देखते ही देखते उस रोशनी से एक फिगर बन चुका था और वह फिगर एक लेडीज़ का था। वह फिगर जिसकी आँखें बंद थी, उसने अपनी आँखें खोली और लैनली की तरफ़ देखते हुए कहा, आपने मुझे यहाँ पर क्यों बुलाया है? लैनली ने कहा, मैक्सी, मैंने तुम्हें यहाँ इसलिए बुलाया है क्योंकि मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी काम है। मैक्सी ने कहा, काम? किस तरह का काम? लैनली ने कहा, मुझे इस बच्चे की जान बचानी है और जो केवल तुम ही कर सकती हो। मैक्सी ने विंग की तरफ़ देखा और कहा, इस बच्चे की मैं इसकी जान नहीं बचा सकती। यह इस राज्य का आखिरी बारिश है, इसे तो इस दुनिया से जाना ही होगा। जो इसके एंसेस्टर्स ने किया है यह तो उसे भुगतना ही होगा। लैनली ने कहा, मैक्सी, तुम अपने गुस्से में इस राज्य के बहुत लोगों की जान ले चुकी हो। क्या तुम्हारी नज़र में तुम्हारी और तुम्हारे बच्चे की जान इतनी ज़्यादा अहमियत रखती थी कि तुम इस राज्य के इतने सारे मासूम बच्चों को अनाथ कर चुकी हो, इतने लोगों की जान ले चुकी हो? मैक्सी, एक बार इस बच्चे की तरफ़ देखो, क्या तुम्हें लगता है कि यह मासूम बच्चा इस तरह की मौत डिजर्व करता है? इसने इस राज्य के लिए बहुत कुछ किया है मैक्सी, जबकि इसकी तो इस सब में कोई गलती भी नहीं है। मैक्सी जो विंग की तरफ़ देखने लगी थी। मैक्सी, तुम अपनी और अपने बच्चे की मौत का जिम्मेदार इस राज्य के एम्परर को मानती हो क्योंकि उन्होंने तुम्हें यहाँ से जाने के लिए कहा था। लेकिन मैक्सी, उन्होंने केवल तुम्हें यहाँ से जाने के लिए कहा था, उन्होंने तुम्हें सुसाइड करने के लिए नहीं कहा था। सुसाइड करना यह तुम्हारा खुद का फैसला था मैक्सी, इस सब के लिए एम्परर ने तुम्हें मजबूर नहीं किया था। मैक्सी ने कहा, लेकिन वह बेबी तो एम्परर का ही था ना, उसे अपने बेबी की ज़िम्मेदारी लेनी चाहिए थी। लैनली ने कहा, मैक्सी, एक एम्परर के पास मिस्ट्रेस तभी आती हैं जब उनकी खुद की मर्ज़ी होती है। एम्परर कभी भी किसी को मिस्ट्रेस बनने पर मजबूर नहीं करते हैं। एम्परर की मिस्ट्रेस बनना यह तुम्हारा खुद का फैसला होता है। एम्परर कभी भी किसी को मिस्ट्रेस बनने पर मजबूर नहीं करते हैं। तो मुझे बताओ मैक्सी, क्या एम्परर ने तुम्हें मजबूर किया था अपनी मिस्ट्रेस बनने के लिए? क्या उन्होंने मजबूर किया था तुम्हें अपने बेड तक लाने के लिए? मैक्सी जो अब लैनली की तरफ़ देखने लगी थी।
मैक्सी ने कहा, नहीं, मुझे एम्परर ने मजबूर नहीं किया था। यह काम तो मुझे मेरी माँ ने करने के लिए कहा था। उन्हें लगता था कि मैं अगर एम्परर के बेबी को बर्थ दूँगी तो शायद वह मुझे अपनी एक एम्प्रेस का दर्जा दे पाएँगे। लैनली ने कहा तो तुम्हें एम्परर के पास इसलिए भेजा गया था ताकि तुम उनके बेबी को बर्थ देकर तुम एम्परर की एम्प्रेस बन सको, लेकिन इस समय तो तुम्हारा स्वार्थ था। राजा ने अपना स्वार्थ ढूंढकर तुम्हें अपने पास नहीं बुलाया था। तुम्हें नहीं लगता मैगजी कि तुमने अपने स्वार्थ के लिए इतने लोगों की जान ली है, क्योंकि तुम अपने स्वार्थ के लिए ही राजा के पास गई थी। मैगजी जो अब कुछ भी नहीं कह पा रही थी, लैनली ने कहा, मैगजी लाइफ में एक अच्छा काम कर दो, इस मासूम बच्चे की जान बचा लो, यह बच्चा इस तरह की मौत डिजर्व नहीं करता है। मैगजी जो विंग की तरफ बढ़ने लगी थी, मैगजी जो सुरक्षित घेरे को पार करती हुई विंग के पास पहुँच चुकी थी। विंग जो अभी भी बहुत ज़्यादा पेन में था, मैगजी ने विंग के फोरहेड पर अपना हाथ टच किया। देखते ही देखते विंग अचानक शांत होने लगा, जैसे उसे कोई पेन नहीं हो रहा है। मैगजी ने वांजी की तरफ देखा और कहा, लान वांजी, यह आपकी मिस्ट्रेस है ना? वांजी ने हाँ में अपना सर हिलाया। मैगजी ने कहा, लान वांजी, आपको उसे एक मिस्ट्रेस नाम से आज़ाद करना होगा। वांजी जो बहुत हैरानी से मैगजी की तरफ देख रहा था, मैगजी ने कहा, आपको उससे मैरिज करनी होगी, वह तभी होश में आएगा, क्योंकि इस समय उसने पूरी तरह से खुद को आपकी मिस्ट्रेस माना हुआ है। आपको उससे मैरिज करनी होगी, तभी उसकी जान बच सकती है। वांजी ने कहा, लेकिन इस राज्य में मैरिज करना मना है, यह कर्ज तो आपने ही इस राज्य को दिया है ना? मैगजी ने कहा, हाँ, मैंने इस राज्य को कर्ज दिया था कि अगर इस राज्य में कोई भी मैरिज करेगा वह अपने बेबी का मुख नहीं देख पाएगा, लेकिन आज मैं आपसे कह रही हूँ लानवान जी, उससे मैरिज कर लीजिए। भले ही उस समय मेरी माँ ने मुझे एक मिस्ट्रेस बनने के लिए मजबूर किया था, लेकिन मैं एम्परर से प्यार करती थी, मैं एम्परर से मैरिज करना चाहती थी और एम्परर भी हमेशा मुझसे कहा करते थे कि वह मुझसे प्यार करते हैं और मुझे एक दिन अपने राज्य की एम्प्रेस बनाएंगे, और शायद यही गुस्सा था जो मैं इस राज्य को कर्ज दे बैठी थी। और आज विंग आपकी मिस्ट्रेस है और वह आपसे प्यार करता है और आप भी उससे प्यार करते हो, और शायद आप दोनों की मैरिज ही मेरी सदियों से भटकती सोल को मुक्ति दिलाने में हेल्प कर सके और इन दोनों जानों को बचाने में हेल्प कर सके और साथ ही इस राज्य को कर्ज मुक्त कर सके। लानवान जी, आपको उससे मैरिज करनी होगी आज और इसी समय। चिरेन ने कहा, लेकिन इस समय हम उन दोनों की मैरिज कैसे कर सकते हैं?
विंग इस समय होश में नहीं है। तभी लैनली ने कहा, चिरेन, उसके होश में आने का हम इंतज़ार नहीं कर सकते, हमें उन दोनों की मैरिज करनी होगी। अगर हमें विंग और उसके बेबी की जान बचानी है तो हमें उन दोनों की मैरिज करनी होगी। तभी वांजी ने कहा, लेकिन कैसे ग्रैंडमा? लैनली धीरे से मुस्कुराई और लैनली ने अपने पास से एक हेयरबैंड निकाला जो वांजी का था। लैनली ने कहा, यह लो वांजी, यह तुम दोनों की मैरिज करने में तुम्हारी हेल्प करेगा। वांजी ने कहा, यह फोरहेड रिबन, लेकिन यह फोरहेड रिबन हमारी मैरिज कैसे करा सकता है? लैनली ने कहा, वांजी, हम इसे केवल सजावट के लिए नहीं पहनते हैं, यह हम इसलिए पहनते हैं, यह ना ही केवल हमारी फैमिली को बांधता है, साथ ही यह हमारे रिश्तों को भी बांधता है। वांजी, इसे अपने रिश्ते में बांधो और साथ ही विंग की रिश्ते में, देखना तुम दोनों अपने आप ही एक रिश्ते में बंध जाओगे। वांजी जो उस फोरहेड रिबन को लेकर अपने पिता की तरफ देखने लगा था। तभी चिरेन ने कहा, वांजी, माँ बिल्कुल सही कह रही हैं, यह हेयरबैंड केवल हमारे परिवार को ही नहीं बांधता है, यह रिश्ते भी बनाता है। वांजी आगे बढ़ा और वांजी ने उस हेयरबैंड का एक हिस्सा अपने हाथ में बांधा और दूसरा हिस्सा विंग के हाथ में बांधने लगा। वांजी जो विंग के फेस की तरफ देख रहा था, जो अभी भी बेहोश था। वांजी जो विंग की तरफ देख रहा था और कह रहा था, विंग, अब तुम कोई मिस्ट्रेस नहीं रहे हो, अब तुम पूरी तरह से मेरे बन गए हो। अब अपनी आंखें खोलो, क्योंकि अब मेरा पूरा अधिकार है तुम पर और तुम मुझसे पूछे बिना कहीं भी नहीं जा सकते। अब उठो, अपनी आंखें खोलो, तुम्हारा लंजा तुम्हें बुला रहा है। मैक्सी जिसकी आंखों में आंसू थे, अचानक मैक्सी की सोल वहां से डिसअपीयर होने लगी। सभी जो मैक्सी की तरफ देखने लगे थे। मैक्सी ने कहा, शायद यह मेरी मुक्ति का मार्ग था। मैक्सी विंग के पास से खड़ी हुई और लैनली के पास आई। मैक्सी ने लैनली को सर झुकाते हुए कहा, गुरु माँ, आपने मुझे यहाँ पर बुलाकर मुझे मेरी गलती का एहसास दिलाकर मेरी मुक्ति का मार्ग मुझे दिखाया है। अब मैं हमेशा के लिए यहाँ से जा रही हूँ। यह राज्य पूरी तरह से कर्ज मुक्त हो चुका है। मैक्सी ने वांजी की तरफ देखा और कहा, लान वांजी, मुझे माफ़ कर देना और अब आप अपने विंग की तरफ से कोई चिंता ना करें, आपके विंग को कुछ भी नहीं होगा। और विंग जब जाग जाए तो उसे मेरी तरफ से सॉरी कहना, मेरे पास इतना समय नहीं है कि मैं उसके जागने का वेट करूं। वांजी ने उनमें अपना सर हिलाया। मैगजी की सोल जो विंग की तरफ देखते देखते ही वहां से डिसअपीयर हो गई। वह सभी जो एक दूसरे की तरफ देखकर मुस्कुराने लगे थे, लेकिन सबकी आंखें अभी भी पूरी तरह से नम थी। वांजी विंग के पास पहुंचा और धीरे से विंग के फोरहेड को टच करते हुए कहा, विंग, अब तो जागो, अपनी आंखें खोलो और देखो, सब तुम्हारे जागने का वेट कर रहे हैं विंग। लेकिन विंग जो अचानक एक बार फिर से पेन में नजर आने लगा था। वांजी जो विंग को देखकर घबराने लगा था। वांजी ने कहा, ग्रैंडमा, उसे क्या हो रहा है? वह एक बार फिर से पेन में है। फिजिशियन तेज़ी से आगे बढ़ी और विंग को चेक करने लगी। फिजिशियन जो विंग को चेक कर चुकी थी, फिजिशियन ने कहा, घबराइए मत लानवान जी, उसे ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। मुझे लगता है उसने इतने समय तक खुद के ऊपर ब्लैक मैजिक का यूज़ किया है, इसीलिए उसे अब लेबर पेन शुरू हो गए हैं। वांजी ने कहा, लेकिन आपने तो कहा था कि अभी बेबी के आने में पूरा एक मंथ बाकी है। फिजिशियन ने कहा, हाँ मैंने कहा था, लेकिन मैंने कहा ना उसने अपने ऊपर ब्लैक मैजिक का यूज़ किया है, जिसके कारण बेबी पर उसके ब्लैक मैजिक का असर पड़ा है और उसकी बॉडी काफ़ी वीक भी हो गई है, शायद इसीलिए उसे लेबर पेन जल्दी शुरू हो गए हैं। आप सबको यहाँ से बाहर जाना होगा ताकि मैं सही से उसे चेक कर सकूँ। वांजी जो विंग के पास से नहीं जाना चाहता था, सिचैन ने कहा, वांजी यहाँ से उठो और बाहर की तरफ़ चलो। वांजी ने कहा, लेकिन भाई, सिचैन ने कहा, वांजी डॉक्टर की बात मानो, वह सब कुछ संभाल लेंगे। डॉक्टर ने कहा है ना कि वह इस समय पूरी तरह से ठीक है, केवल उसे लेबर पेन हो रहे हैं। सभी जो एक एक करके बाहर की तरफ़ जाने लगे थे, तभी फिजिशियन ने लैनली की तरफ़ देखा और कहा, प्लीज़ आप यहीं पर रुकिए, मुझे आपकी ज़रूरत है। लैनली ने कहा, मैं कहीं पर भी नहीं जा रही हूँ, मुझे पता है इस समय आपको मेरी ज़रूरत है और मैं भी इस समय कहीं भी नहीं जा रही हूँ, क्योंकि मैं भी अपने ग्रैंड ग्रैंड सन को देखना चाहती हूँ और वह मेरी फैमिली का हिस्सा है और मैं उसे इस तरह पेन में छोड़कर कहीं जा भी नहीं सकती। विंग की ग्रैंडमा, वांजी की ग्रैंडमा जो अभी उसी रूम में थी, फिजिशियन ने लैनली की तरफ़ देखा और कहा, आप समझ तो गई होंगी कि मैंने आपसे यहाँ पर रुकने के लिए किस लिए कहा था। लैनली ने कहा, हाँ मैं समझ चुकी हूँ, क्योंकि उसकी बॉडी इस समय इतनी ज़्यादा वीक है कि वह आसानी से इस बेबी को बर्थ नहीं दे सकता। फिजिशियन ने कहा, हाँ मैं इसीलिए आपको यहाँ पर रोकना चाहती थी, क्योंकि यह सब मैं लानवांजी के सामने नहीं कहना चाहती थी। वह पहले ही बीबू शान को लेकर बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं और अगर मैं उनके सामने यह सब कह देती कि वह बहुत ज़्यादा वीक हो चुका है, वह इस बेबी को आसानी से बर्थ नहीं दे सकता, तो वह और भी ज़्यादा डर जाते। लैनली ने कहा, तुमने बहुत समझदारी का काम किया है जो तुमने उसके सामने यह सब नहीं कहा, सच में वह बहुत ज़्यादा डर जाता। फिजिशियन ने कहा, क्योंकि मैं जानती हूँ कि आप मेरी हेल्प कर सकती हैं, आप बहुत ही ज़्यादा ज्ञानी और साथ में बहुत बड़ी कल्टीवेटर हैं और इस समय मुझे मैजिक और ज्ञान की ही ज़रूरत है। लैनली मुस्कुराई और आगे बढ़ते हुए विंग के सर पर हाथ फिराते हुए कहा, मैं इसे कुछ भी नहीं होने दूँगी, यह मेरे ग्रैंडसन के लिए बहुत कीमती चीज़ है और जिसे मैं खुद भी खोना नहीं चाहूँगी। और लैनली ने कहते हुए अपनी आँखें बंद की और फिजिशियन से कहा, तुम अपना काम शुरू करो, उसे कुछ भी नहीं होगा। लैनली के हाथ से ब्लू रोशनी देखते ही देखते पिंक की पूरी बॉडी पर फैलने लगी। वांजी, सिचैन और चिरेन जो सभी के साथ बाहर बैठकर फिजिशियन के बाहर आने का वेट कर रहे थे। वांजी जिसे विंग को लेकर बहुत ज़्यादा टेंशन बनी हुई थी। चिरेन और सिचैन जो वांजी को समझाने की कोशिश कर रहे थे, वांजी तुम चिंता मत करो, उसे कुछ भी नहीं होगा। लेकिन थोड़ी ही देर में एक बेबी के रोने की आवाज़ ने जैसे उन सबकी टेंशन को दूर कर दिया था। सभी जो उस रूम की तरफ़ देखने लगे थे और थोड़ी ही देर में उस रूम का डोर खुला और लैनली बाहर आई, जिनकी गोद में एक छोटा सा बेबी था। लैनली जिनकी आँखें नम थी। लैनली ने चिरेन की तरफ़ देखा और कहा, आज मेरा बेटा भी ग्रैंडपा बन गया है। चिरेन जो नम आँखों से अपनी माँ की तरफ़ देख रहा था, लैनली ने कहा, हाँ चिरेन, तुम ग्रैंडपा बन गए हो। एक बेटे के ग्रैंडपा बिंग और वांजी ने तुम्हें एक ग्रैंडसन दिया है। और कहते हुए लैनली ने उस बेबी को चिरेन की गोद में दे दिया। चिरेन जो उस बेबी को गोद में लेकर बहुत ही ज़्यादा हैप्पी था और उसकी आँखों के आँसू जो रोके नहीं रुक रहे थे, क्योंकि कुछ देर पहले उसने इस सब की उम्मीद जैसे छोड़ दी थी। चिरेन ने उस बेबी को वांजी की तरफ़ करते हुए कहा, वांजी यह देखो तुम्हारा बेटा, यह तो बिल्कुल तुम पर गया है, तुम भी बिल्कुल ऐसे ही दिखते थे जब तुम्हारा बर्थ हुआ था। वांजी जिसने केवल एक नज़र अपने बेबी की तरफ़ देखा और लैनली की तरफ़ देखते हुए कहा, ग्रैंडमा विंग कैसा है, मुझे उससे मिलना है। लैनली ने कहा, हूँ, तुम उससे मिल सकते हो, वह अभी जाग रहा है, लेकिन उसे ज़्यादा परेशान मत करना। वांजी ने कहा, तो क्या उसने अपने बेबी को देखा है? लैनली ने कहा, हाँ, उसने अपने बेबी को देखा है, लेकिन अभी उसने अपने बेबी को गोद में नहीं लिया है। वांजी ने कहा, तो मैं उससे मिल सकता हूँ? लैनली ने हाँ में अपना सर हिलाया। वांजी जो तेज़ी से उस रूम की तरफ़ दौड़ा। वांजी जब विंग के पास पहुँचा तो विंग अभी जाग रहा था। वांजी ने विंग के फोरहेड को टच करते हुए कहा, विंग तुम ठीक तो हो ना? विंग ने वांजी से अपना फेस टर्न करते हुए कहा, लंजा तुम बहुत झूठे हो, तुमने मुझसे इतनी बड़ी बात नहीं छिपानी चाहिए थी। ग्रैंडमा जो अभी उसी रूम में थी, वांजी ने ग्रैंडमा की तरफ़ देखा। ग्रैंडमा ने कहा, अशियन अब इस बात को भूल जाओ, मैंने तुमसे कहा ना सब कुछ ठीक हो चुका है, यह राज्य पूरी तरह से कर्ज मुक्त हो चुका है और वांजी की भी कोई पावर नहीं गई है, वह बिल्कुल पूरी तरह से है, वह सब कुछ पढ़ सकता है और अपनी कल्टीवेशन पावर को भी यूज कर सकता है। विंग ने एक बार फिर से वांजी की तरफ़ देखा। विंग ने कहा, लंचा फिर कभी भी ऐसा मत करना। वांजी ने कहा, विंग नाराज़ तो मुझे तुम पर होना चाहिए, तुम जो करने जा रहे थे क्या तुम्हें लगता है कि वह सब सही था? विंग ने कहा, क्योंकि लंजा इस सब में तुम्हारी कोई गलती नहीं थी, तुमने केवल एक रोज एक बैट रखी थी कि तुम उसे अपनी मिस्ट्रेस बनाना चाहते हो, जो किसी भी राज्य की राजकुमार या फिर राजकुमारी हो। यह तो मेरी ही जिद थी जो मैं तुम्हारी मिस्ट्रेस बनकर तुम्हारे राज्य में गया था। और एक दिन अपना प्यार और अपनी जिद पूरी करने के लिए मैं तुम्हें अपने राज्य में लेकर आ गया था। लेकिन लंजा, मैं तुम्हें वापस गुसू में उसी तरह से भेजना चाहता था। मैंने तुम्हारे पिता से प्रॉमिस किया था कि पूरे आठ महीने बाद मैं तुम्हें उसी तरह उनके राज्य में वापस भेजूँगा, जिस तरह मैं तुम्हें अपने साथ लेकर आया था। तो फिर लंजा, मैं उस लानवान जी को वापस कैसे भेजता, जिस लानवान जी में ना ही पढ़ने की समझ है और ना ही एक एम्परर बनने की समझ, ना ही उसके अंदर कोई कल्टीवेशन पावर है। बोलो लंजा, फिर मैं उस लानवान जी को कैसे तुम्हारे पिता को सौंप कर आता? वांजी ने कहा, लेकिन विंग, यह सब मैं अपनी मर्ज़ी से कर रहा था। तुम्हें इतना बड़ा कदम नहीं उठाना चाहिए था। तुम अपने साथ अपने बेबी को भी लेकर जा रहे थे। क्या तुमने सोचा था कि मैं तुम दोनों के बिना कैसे जी पाता? ग्रैंडमा जो अभी उसी रूम में थी, ग्रैंडमा ने कहा, अब तुम दोनों इस बात को लेकर झगड़ना बंद करो। अब सब कुछ ठीक हो चुका है। यह राज्य कर्ज मुक्त हो चुका है और पिंग और उसका बेबी भी सही सलामत है। अब तुम दोनों को इस बात को पीछे छोड़ देना चाहिए। अब तुम दोनों को अपनी नई लाइफ के बारे में सोचना चाहिए। तभी वहाँ पर लैन चिरेन आए और लैन चिरेन ने कहा, विभूषण, तुम्हारी ग्रैंडमा बिल्कुल सही कह रही हैं। अब इन बातों को पीछे छोड़ो। अब तुम हमारे साथ चलने की तैयारी करो, क्योंकि अब तुम कोई मिस्ट्रेस नहीं हो। तुम हमारे एम्परर की एम्प्रस बन चुके हो और अब हम अपने राज्य की एम्प्रस को अपने साथ गुसू ले जाना चाहते हैं। विंग जो वांजी की तरफ़ देखने लगा था, वांजी ने कहा, विंग, हम दोनों की मैरिज हो चुकी है और हम दोनों की मैरिज मेरी ग्रैंडमा ने कराई है इन सबके सामने। विंग जिसकी आँखें नम होने लगी थी और विंग अपनी ग्रैंडमा की तरफ़ देखने लगा था। ग्रैंडमा ने कहा, हाँ शियान, तुमने इस बेबी को बर्थ एक मिस्ट्रेस के रूप में नहीं दिया है, तुमने एक एम्प्रेस के रूप में इस बेबी को बर्थ दिया है। तुम अब कोई मिस्ट्रेस नहीं हो, तुम लान वांजी की मिसिज हो, मिसिज एम्परर। विंग जो अब किसी की तरफ़ भी नहीं देख रहा था, विंग जो अब डोर की तरफ़ देखने लगा था, जहाँ पर वह सभी बच्चे खड़े हुए थे जो केवल विंग के सहारे हैं। वह इस तरह अपने राज्य को छोड़कर कहीं भी नहीं जा सकता। वह अपने बच्चों को एक बार फिर से अनाथ नहीं कर सकता। वांजी जो विंग के फेस की तरफ़ देख रहा था, जिस पर उन बच्चों को लेकर बहुत सारी चिंता की लकीरें नज़र आने लगी थी। वांजी ने अपने पिता की तरफ़ देखा और कहा, पिताजी, मुझे आपसे एक बात कहनी है। चिरेन जिसने अभी गोद में उस बेबी को लिए हुए था, चिरेन ने कहा, बोलो वांजी, तुम्हें मुझसे क्या कहना है? वांजी ने कहा, पिताजी, मैं गुसू का एम्परर बनकर नहीं रहना चाहता। चिरेन जो बहुत ही हैरानी से वांजी की तरफ़ देख रहा था और विंग भी वांजी की तरफ़ देखने लगा था।
वांजी ने कहा, हाँ पिताजी, मैं अब गुसु का एम्परर बनकर नहीं रहना चाहता। गुसु का एम्परर मैंने भाई को बना दिया है और अब मैं चाहता हूँ कि हमेशा के लिए गुसु का एम्परर भाई ही बनकर रहे। चिरेन ने कहा, तो फिर वांजी तुम क्या चाहते हो? वांजी ने कहा, पिताजी मैं हमेशा के लिए इस राज्य में ही रहना चाहता हूँ और विंग के साथ इस राज्य की देखभाल करना चाहता हूँ। चिरेन जो विंग की तरफ देखने लगे थे, आखिर वह विंग और वांजी से इस समय क्या कहें। जितनी ज़रूरत इस राज्य को इस समय विंग की है, उतनी ही ज़रूरत विंग और वांजी को एक दूसरे की है और वह उन दोनों के बीच में ऐसा कुछ भी नहीं कह सकते जो उन दोनों के ही दिल को दुखाए। और चिरेन जो कभी विंग तो कभी वांजी तो कभी उस बेबी की तरफ देख रहे थे, क्योंकि वह इस समय तीनों को ही छोड़कर नहीं जाना चाहते थे। तभी उनके शोल्डर पर किसी ने अपना हाथ रखा और कहा, चिरेन। चिरेन ने उस आवाज़ को सुनकर कहा, माँ। लैनली ने कहा, चिरेन इतना ज़्यादा मत सोचो, उन दोनों को इस समय एक दूसरे की ज़रूरत है। जिस तरह बरसों पहले तुम्हारे भाई और तुम्हारी साहूजी को एक दूसरे की ज़रूरत थी और जिस ज़रूरत के लिए वह अपने बेटे को तुम्हारे पास छोड़ गए थे, और कहते हुए उन्होंने सिचैन की तरफ देखा और लैनली ने सिचैन के चीक्स को टच करते हुए कहा, सिचैन माय सन, मैं जानती हूँ कि तुम कभी भी एम्परर नहीं बनना चाहते, क्योंकि तुम्हारे पिता यानी मेरा बड़ा बेटा खुद ही एम्परर नहीं बनना चाहता था, लेकिन मैं जानती हूँ कि तुम एक बहुत ही अच्छे एम्परर साबित होगे गुसु के लिए। क्या तुम अपने भाई के लिए एम्परर नहीं बन सकते? उसे उसकी लाइफ जीने दो, उसे उसके विंग के साथ जीने दो। उसकी लाइफ इस समय गुसु में नहीं है, उसकी लाइफ उसके विंग के साथ है और उसे चैन से उसकी लाइफ जीने दो। सिचैन ने कहा, ग्रैंडमा मैं एक एम्परर बनने के लिए तैयार हूँ, मैं भांजी के लिए कुछ भी कर सकता हूँ, मैं भांजी से बहुत प्यार करता हूँ। लैनली ने कहा, मैं जानती हूँ सिचैन, तुम दोनों भाई एक दूसरे से बहुत प्यार करते हो। भले ही आज वह विंग के लिए गुसु छोड़ रहा है, लेकिन तुम उसे कभी भी प्यार करना बंद मत करना, क्योंकि उसकी तरफ से मैं तुम्हें गारंटी देती हूँ वह भी तुम्हें कभी भी प्यार और रिस्पेक्ट की कमी नहीं होने देगा। बातें जो पूरी तरह से क्लियर हो चुकी थी। विंग और वांझी जो हमेशा के लिए वी राज्य में रहने लगे थे। समय जो बीतने लगा था और सिचैन के घर में भी एक बेबी बॉय ने बर्थ लिया था। वांजी जो गार्डन में बैठा हुआ अपने बेबी को खिला रहा था और कह रहा था, ग्रैंडमा क्या आपको पता है कि विंग सुबह सुबह कहाँ पर गया है? मैं और बेबी कब से विंग का इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन विंग अभी तक नहीं लौटा है। तभी विंग ने आवाज़ दी, लंजा देखो मैं आ गया हूँ। वांजी ने मुड़कर विंग की तरफ देखा जिसके हाथ में कुछ पेपर थे। वांजी ने कहा, विंग यह सब क्या है?
विंग ने कहा, लंजा, पिछले एक साल से हमारा राज्य बिना किसी एम्परर के चल रहा है। वांजी ने कहा, हाँ विंग, क्योंकि मैं भी एम्परर नहीं बनना चाहता और तुम भी एम्परर नहीं बनना चाहते। विंग ने कहा, जानता हूँ लंजा, तुम एम्परर नहीं बनना चाहते और मैं भी एम्परर नहीं बनना चाहता। इसका मतलब यह राज्य हमेशा बिना एम्परर के तो नहीं रह सकता, इसीलिए मैंने अपने राज्य के लिए एक एम्परर ढूंढ लिया है। वांजी जो बहुत हैरानी से विंग की तरफ़ देखने लगा था। वांजी ने कहा, कौन? विंग ने कहा, लान सिजवी, हमारे एम्परर का नाम होगा लान सिजवी, हमारे एम्परर का नाम होगा लान सिजवी। और कहते हुए विंग ने अपने हाथ के पेपर वांजी के हाथ में दिए। वांजी जो उन पेपर को पढ़ने लगा था। वांजी ने कहा, लेकिन विंग, इसमें तो वी राज्य का नाम कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ है, इसमें तो वांगसन राज्य लिखा हुआ है। विंग ने कहा, हाँ लंचा, क्योंकि मैंने इस राज्य के नाम को चेंज कर दिया है। अब यह कोई वी राज्य नहीं है, इस राज्य का नाम वांगसन राज्य है। यह हम दोनों का राज्य है, हम दोनों के बेटे का राज्य, जो इस राज्य का एम्परर बनने वाला है। वांजी ने कहा, विंग। विंग ने कहा, हाँ लंजा, यह वांगसन राज्य है। लंजा, तुमने मेरे लिए अपने राज्य, अपनी पोजीशन को छोड़ा है, तो क्या मैं तुम्हारे लिए इतना नहीं कर सकता? मैं अपने राज्य का नाम चेंज नहीं कर सकता? लंजा, दो दिन बाद हमारे बेबी लान सिजवी का पहला जन्मदिन है और उसी रोज हम अपने बेबी को इस राज्य का एम्परर और साथ ही इस राज्य का नाम वांगसियान अनाउंसमेंट करेंगे। और आज लान सिजवी का पहला जन्मदिन था और लान सिजवी को आज वांगसन राज्य का एम्परर बनाया जा रहा था। सभी राज्य के एम्परर और सभी क्लान के लीडर जो वहाँ पर इकट्ठा थे। सिजवी को उस सिंहासन पर बिठाया गया और सिजवी को वांगसियान राज्य का एम्परर घोषित किया गया, जिसे सुनकर लैन चिरेन, लैन सिचन जो बहुत ही ज़्यादा हैप्पी थे और वांगसन राज्य के लोग जो सिजवी को एम्परर के रूप में पाकर बहुत ही ज़्यादा हैप्पी थे। भले ही वह एम्परर अभी किसी की बातें सुनता और समझता नहीं है, लेकिन वह सब जानते हैं कि जो इस छोटी सी कश्ती के संचालक हैं वह बहुत समझदार हैं, वह कभी भी इस राज्य को किसी भी परेशानी में नहीं गिरने देंगे। फंक्शन ख़त्म हो चुका था, सभी जो अपने घर वापस लौट चुके थे। विंग और वांजी जिन्होंने एक साथ अपने बेबी को गोद में लिए हुए था, तभी वहाँ पर सभी बच्चे आए और जो विंग से कहने लगे, शान गग्गा, वांजी गग्गा, हम आपसे बहुत नाराज़ हैं। वह दोनों जो बहुत ही हैरानी से उन बच्चों की तरफ देख रहे थे, आखिर वह बच्चे उनसे क्यों नाराज़ हैं। वांजी ने कहा, क्या हुआ बच्चों, तुम हम दोनों से इतना नाराज़ क्यों हो? तभी उनमें से एक बड़े बच्चे ने कहा, क्योंकि हमें पता चला है कि आप लान सिजवी के बाबा हो और शान गग्गा लान सिजवी की मम्मा। विंग ने कहा, हाँ तो फिर इसमें प्रॉब्लम क्या है? तभी उन बच्चों ने कहा, हमें भी मम्मा और बाबा चाहिए, हम भी आपको मम्मा और बाबा कहना चाहते हैं, हम आपको शान गग्गा और वांजी गग्गा नहीं कहना चाहते। विंग और वांजी जो उन बच्चों की तरफ देखने लगे थे जिनकी आंखें नम हो रही थी, क्योंकि उन्होंने कोई ऐसी डिमांड नहीं की थी विंग और वांजी से जिसे वह पूरी नहीं कर सकते। वह तो अपनी लाइफ में मम्मा और बाबा की कमी पूरी करना चाहते हैं और वह भी उन दोनों को लेकर। वांजी ने कहा, ठीक है, अगर तुम्हें भी मम्मा और बाबा चाहिए तो तुम मुझे बाबा और विंग को मम्मा कह सकते हो, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। वह सभी बच्चे जो एक ही सांस में विंग और वांजी से मम्मा और बाबा कहकर लिपट चुके थे। विंग और वांजी जो एक एक करके उन सभी बच्चों को गले से लगा रहे थे। वैसे तो वह हमेशा ही उन बच्चों के मम्मा और बाबा थे, लेकिन आज वह उन बच्चों के लिए पूरी तरह से मम्मा और बाबा बन चुके थे। रात का समय था। विंग और वांजी जो अपने रूम में लेटे हुए थे और सिजवी जो उन दोनों के बीच में सो रहा था। विंग ने कहा, लंजा, आज का दिन बहुत अच्छा था। आज हमारे राज्य को एक नया नाम मिला है और एक नया एम्परर मिला है और साथ ही हमें आज इतने सारे बेबी मिले हैं और वह भी मम्मा और बाबा कहने वाले। वांजी ने कहा, हाँ विंग, मेरे लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा था। वह सभी बच्चे हम दोनों को मम्मा और बाबा कहकर बहुत ही ज़्यादा हैप्पी थे। विंग ने वांजी के शोल्डर पर अपना सर रखते हुए कहा, लंजा, मैंने तो कभी नहीं सोचा था कि मेरी लाइफ में इतनी सारी खुशियाँ आएंगी। तुम नहीं जानते लंजा, जिस रोज़ मैं तुम्हारे राज्य में तुम्हारी मिस्ट्रेस बनकर गया था, मेरा दिल इस तरह दुख रहा था कि मैं जीना नहीं चाहता था। मैं सोच रहा था अगर मेरी जान देखकर यह राज्य कर्जमुक्त हो जाए तो मैं इसी पल अपनी जान दे दूं। मैं किसी की मिस्ट्रेस नहीं बनना चाहता। वांजी ने कहा, लेकिन जब तुम मेरे रूम में आते थे तो एक ही सांस में अपने कपड़े उतारने लगते थे। विंग ने कहा, हाँ लंजा, मैं अपने कपड़े उतारने लगता था क्योंकि मैं तुम्हारी तरफ नहीं देखना चाहता था, क्योंकि मैं बस अपना काम करना चाहता था, एक मिस्ट्रेस का काम। मैं जानता था अगर मैंने तुम्हारी आंखों में देखा तो मैं तुम्हारे करीब नहीं जा पाऊंगा, क्योंकि मेरा दिल एक मिस्ट्रेस बनने की गवाही नहीं देता था। लेकिन लंजा, आज मैं हर तरह से तुम्हारे पास आना चाहता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि तुम्हारी नज़र में मैं कभी भी तुम्हारी मिस्ट्रेस नहीं था और अब अब तो मैं तुम्हारी मिस्ट्रेस हूँ ही नहीं। वांजी ने अपनी बाहें विंग के अराउंड पूरी तरह से कसते हुए कहा, विंग, मेरे दिल ने तो कभी भी तुम्हें अपनी मिस्ट्रेस नहीं माना था, उस एक पल में भी नहीं जब तुम पहली बार मेरे करीब आए थे और मैंने पहली बार किसी को इस तरह से छुआ था। विंग ने कहा, लंजा, मेरे लिए भी यह एक अलग एहसास था, क्योंकि मैंने भी कभी किसी को इस तरह से खुद को छूने की इजाज़त नहीं दी थी। मेरी लाइफ में तुम पहले वह इंसान थे जिसने मुझे इस तरह से छुआ था। और लंजा, मुझे खुद पर यह सोचकर घिन आ रही थी कि मैं एक मिस्ट्रेस के रूप में किसी की बाहों में हूँ, लेकिन तुम्हारे प्यार ने मुझे इस गिल्ट से बाहर कर दिया कि मैं कभी किसी की मिस्ट्रेस भी बना था। वांजी ने कहा, विंग, अब इन बातों को पूरी तरह से भूल जाओ। हम दोनों के बीच में एक मिस्ट्रेस जैसा शब्द नहीं आना चाहिए। हम दोनों हमेशा से एक दूसरे के थे विंग। मैं तुम्हें पहली रात से ही प्यार करने लगा था और मेरे दिल में कभी भी तुम्हारे लिए मिस्ट्रेस नाम ने जगह नहीं ली थी। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ विंग। उस समय से जब तुम पहली बार मेरे रूम में आए थे। विंग ने भी वांजी की चेस्ट पर अपना सर रखते हुए कहा, लंचा, मैं भी तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। मैं यह नहीं कह सकता कि मैं उस रात से तुम्हें प्यार करने लगा था, लेकिन कब मैं तुमसे प्यार करने लगा मैं नहीं जानता। विंग ने कहा, लंजा, आज हमारा बेबी पूरे एक साल का हो गया है, क्या आज मैं तुमसे कुछ मांग सकता हूँ? वांजी ने कहा, बोलो विंग, तुम मुझसे क्या मांगना चाहते हो? विंग ने कहा, लंजा, मुझे एक और बेबी चाहिए। वांजी ने बहुत ही हैरानी से विंग की तरफ देखा और कहा, विंग, आज हमें इतने सारे बेबी मिले हैं, लेकिन तुम्हें एक और बेबी चाहिए। इतने सारे बेबी का क्या करोगे विंग? विंग ने कहा, लंचा, मुझे एक और बेबी चाहिए। जानता हूँ वह सारे हमारे बेबी हैं, लेकिन मुझे फिर भी एक और बेबी चाहिए। वांजी ने कहा, विंग, अगर तुम चाहते हो कि हम दोनों एक बेहद रोमांटिक रात बिताएं तो मैं वह करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं नहीं चाहता कि हमारी लाइफ में एक और बेबी आए, क्योंकि हमारे लिए इन सब बेबी को पालना बहुत ही मुश्किल होने लगेगा जब यह बेबी बड़े होने लगेंगे। विंग ने कहा, लंजा, तुम मेरी बात का मतलब कितनी आसानी से समझ जाते हो। मैं तुम्हारे साथ एक बेहद रोमांटिक रात बिताना चाहता हूँ और इसीलिए मैंने तुमसे कहा था कि मुझे बेबी चाहिए, क्योंकि बेबी के लिए तो हमें यह सब कई बार करना पड़ेगा। विंग जब आराम से सिजवी को पार करते हुए वांजी के टॉप पर आ चुका था। वांजी ने कहा, विंग, अगर तुम यह सब पूरी रात भी करना चाहते हो तो मैं पूरी रात करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन प्लीज़ अब एक और बेबी का नाम मत लेना। विंग ने कहा, ठीक है लंजा, अब मैं किसी बेबी का नाम नहीं लूँगा, लेकिन अगर गलती से हमारे पास बेबी आ गया तो? वांजी मुस्कुराया और वांजी ने विंग के चीक्स को टच करते हुए कहा, विंग, बेबी गलती से नहीं आते हैं, वह गलती हम जानबूझकर करते हैं तब बेबी आते हैं। और कहते हुए वांजी ने अपना फेस आगे बढ़ाया और एक ही पल में विंग के लिप्स को अपने लिप्स में कैप्चर कर लिया। और आखिर विंग और वांजी अपनी एक खूबसूरत गलती के लिए रेडी हो चुके थे। वह दोनों जो पूरी तरह से एक दूसरे में खो चुके थे। तो चलिए फ्रेंड, आज का पार्ट और यह एफएफ यहीं पर ख़त्म होता है। आपको यह एफएफ कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं। तो मिलते हैं किसी नए एफएफ के साथ, तब तक के लिए बाय।